नमस्ते किसान, नमस्ते भारत। मैं गणेश किसान। आज कुछ सत्तर तीस का कंसेप्ट यहाँ पे किया हुआ है। ये मित्र काफ़ी दिनों से जुड़े हुए थे और कम से कम तीन से चार बार बड़वानी में <laughs> और सत्तर तीस का कंसेप्ट समझने के लिए आए थे और इन्होंने इनके प्लॉट पे जब मैं आया तो एकदम बढ़िया कंसेप्ट इन्होंने बनाकर रखा है। सत्तर तीस जो देखा था सोहन भैया के प्लाट पे या रघु काका के प्लाट पे, वो सब सारी चीज़ें करके रखी है। मतलब मेड़ पे, मेड़ से कम से कम तीन तीन फीट अंदर पौधा लगाया है और मेड़ जो रास्ता है, रास्ते के बाजू में गन्ना घास पूरी लाइन लगाई है और ड्रिप भी डाली है। उसके बीच में एक पौधा छोड़ के ये करंट लगाया है, ये सुअरों के लिए। पौधे खेत के दो तरफ से रास्ता है तो दोनों तरफ से इन्होंने गन्ना घास लगा के रखी है। अभी कट की हुई है। ठंडी जैसे बढ़ेगी तो गन्ना घास भी बढ़ जाएगी, तो ठंडी से इसका संरक्षण हो जाएगा और गर्मी में भी संरक्षण हो जाएगा। ये किसान को, हर किसान को करना पड़ेगा। जिसके पास पानी है वो साल के तीन सौ पैंसठ दिन पौधा लगा सकता है, लेकिन क्लाइमेट कंट्रोल समझना पड़ेगा कि हमें कौन से सिचुएशन में क्या क्लाइमेट कंट्रोल करना है। तो आइए किसान से सुनते हैं, नवयुवक है और काफ़ी अच्छी मेहनत इनकी रही है। ये नाली से नाली की दस फीट की दूरी है। ये यहाँ पे कचरा मल्चिंग करके रखा है बेड के ऊपर ये, और लाइन से लाइन ये ड्रिप का अगर आप देखोगे तो ये पाँच फीट पे है और दो पौधों के बीच में ये पौधा और ये पौधा, इसका डिस्टेंस है सात फीट और उसके सामने ठीक ये जिगजैग पर पौधा लगा हुआ है, पाँच बाय सात जिगजैग। आइए किसान से ही समझते हैं कि क्या इनका बेस्ट अनुभव रहा। ये अभी अल्ली का प्रकोप सारी जगह पे ही दिख रहा है, इसके लिए अभी क्या किया है किसान से बात करते हैं। बाकी बढ़िया से मैनेजमेंट करके रखा है। शण और दो पौधों के बीच में मक्का इन्होंने शायद लगा के रखी थी। कब का प्लांटेशन का कितने पौधे हैं ये किसान से ही समझते हैं। <laughs> नमस्ते भैया, आपका परिचय दीजिए, आप कहाँ से हो और ये पौधे कब लगाए थे?
Ram Yadav, ग्राम सेगवाल, तहसील ठिकरी, जिला बड़वानी से। ये इसका प्लांटेशन 11 जून का है।
अच्छा, ये पौधा कौन सा है?
रेवा प्लस।
रेवा प्लस लगा हुआ है।
जानी अलग है।
ये सत्तर तीस का कंसेप्ट आपके दिमाग में कैसे आया और आपने पूरी पूरी कॉपी करी हुई है एकदम, मतलब प्रयास जो
ये बलराम भैया की कॉपी है पूरी। <laughs>
नहीं जो समझा है आपने।
हाँ हाँ, ये फर्स्ट टाइम है अपना
केला कब से कर रहे हो आप? फर्स्ट टाइम में है, लेकिन फर्स्ट टाइम में आपने बहुत ही बढ़िया किया हुआ है।
ऐसा।
मतलब सण भी लगाया है, जून में लगा है तो भी
हाँ हाँ, वो तो पूरा क्या Bkisan के हिसाब से पूरा ऐसा डॉट टू डॉट देखा है। आज चारों तरफ गन्ना घास भी है।
मैंने समझा है कि कम से कम दो से तीन बार आप वहाँ पे आए हुए थे।
हाँ, अपन मिले भी से तीन चार से ज़्यादा मैं आते ही रहता हूँ।
नहीं तो जिसको समझना है, करना है, उनको आना ही पड़ेगा और सीखना ही पड़ेगा।
हाँ। मक्का भी लगाया था, सन भी लगाया है सब।
क्या अनुभव रहा आपका इस थीम पे लगाने से? बाकी आजू बाजू में भी काफ़ी जगहों पे पौधे लगते हैं केले के, तो इस
हाँ हमारे यहीं पे लगा है ना, दो प्लाट है, एक ये है और एक दूसरा है। तो मुझे तो यही बढ़िया लगा कुल मिला के। वो अभी क्या अदर कंपनी के भी हैं और कम ग्राफ पे भी लगे हैं।
यही है ना,
अभी वो बहुत अच्छा दिखता है, कैनोपी जल्दी ले लेता है।
हाँ, फटफट भागता है वो, लेकिन वो आगे चलकर फिर वो वही दिक्कतें, करपा सिगाटोका ये इसमें नीचे नीचे तक का भी पत्ता अभी तो ठीक है, इसमें कोई ग्राफ लिया नहीं, इसने हाइट नहीं ली है, लेकिन जब ये हाइट और सारी कैनोपी भरेगा तब जाके फिर करपा सिगाटोका ये फिर आके बैठ जाते हैं यहाँ पे।
हाँ हाँ। नहीं, इसमें कोई भी नहीं है ऐसी दिक्कत। सही है।
कुछ भी स्प्रे करो ना, कुछ भी फर्टिगेशन दो तो फिर वो खेत से नहीं जाता है। और दूसरी बात ये रहेगी कि रटून मैनेजमेंट आप अच्छे से कर सकते हैं इसमें।
हाँ सही सही। इसी के लिए हमने ये लगाया कि पाँच आठ ही होना।
<laughs> अच्छा,
बहुत ने रोका, पाँच या पाँच लगाओ, छः कम से कम लगा दो, आठ तो बहुत होगा, रोंग होगा, पता नहीं तुम कैसे कर रहे हो इसको, मिट्टी भी लगाओ, ये सब गिर जाएंगे। मैंने कहा गिरेंगे तो गिर जाएंगे, ऐसा अपन का अभी आसमान पे बैठे हैं। <laughs>
<laughs> पाँच बाय आठ पे लगा हुआ है, है ना?
जब करेंगे नहीं, देखेंगे तब तक अपन,
स- हाँ सही बात है, है ना?
इसलिए हमने लगाया ऐसा।
बढ़िया है, है ना? प्लॉट में मैच्योरिटी सिम्टम वगैरह भी आ गया है और, और तना भी अच्छा बन रहा है, है ना?
हाँ
हाँ ये नहीं है।
बहुत अच्छी।
पहले तो काका को, ये काका जी पापा है, आपको मैं वंदन करूंगा क्योंकि बहुत जल्दी कोई भी जो बड़ी व्यक्ति होती है, जैसे हम जैसे हमारे जैसे नवयुवक अगर कोई अच्छा काम करना चाहे तो पहले तो ऊपर से हैमरिंग होती है कि तू इतना मत कर,
हाँ हाँ हाँ।
सपोर्ट नहीं देते।
सपोर्ट नहीं।
नहीं, मैंने बालक को फुल सपोर्ट दिया था।
<laughs> तो
नहीं नहीं देते,
हाँ।
इसके लिए ही मैं आपको
ज़्यादातर नहीं देते।
हाँ हाँ हाँ।
धन्यवाद और शुक्रिया। मतलब बहुत सी जगह पे बहुत से नवयुवक हमसे जुड़ना चा जुड़े हुए हैं और चल भी रहे हैं, लेकिन ग्राफ को लेकर अभी भी उनके दिमाग में ये है कि भैया पापा नहीं करने देते या दादाजी है तो वो तो बिल्कुल ही मना करते हैं।
हाँ हाँ। हाँ, घर से घर से छूट नहीं है तो नए नए यंग छोरा झुकता है फिर।
हाँ, तो अगर आप करेंगे नहीं, समझेंगे नहीं तो आप आगे बढ़ोगे कैसे?
हाँ। जरूरी है।
ये ज़रूरी है, ये चीज़ें। अगर आपको खेती से अगर बाहर निकलना है और नव नई नया कुछ करना है तो इनको करने दो ना इनके हिसाब से।
नहीं, नए यंग बच्चों को छूट देना चाहिए तो ही आगे बढ़ेंगे।
आपको कैसा लग रहा है? जैसे भैया भी तीन चार बार आके चले गए और उनका खुद का एक्सपीरियंस रहा।
नहीं, बढ़िया है। नहीं, ये तो बहुत बार बालक मतलब साल भर से दौड़ रहा है।
और खेती आज के डेट में मैं कहना चाहूँगा कि खेती को अगर हम हमारी फैक्ट्री के हिसाब से काम करें तो खेती भी आपको मैंने बताया, सोहन भाई के भी प्लॉट पे देखा अपन ने, बहुत कुछ दे सकती है। मतलब एक नौकरी के हिसाब से अगर देखें तो अच्छे से अच्छे नौकरी करने वाले को पैकेट क्या है, चार से छः लाख रुपए तक, अच्छे से अच्छे का मैं बात कर रहा हूँ।
नहीं, हमारा बालक तो इंदौर फिक्स हो गया था, फिर मैंने वापस बुला लिया।
<laughs> तो खेती जो है ना, ये जैसे कितने एकड़ का प्लॉट है ये अपना?
ये सवा तीन एकड़ का।
सवा तीन एकड़ है, पाँच बीघा बोलते हैं हम, पाँच बीघा, सवा तीन एकड़।
सवा तीन एक सात, मतलब ये अपनी इतनी एकड़ की फैक्ट्री है,
हाँ
हाँ।
इसमें जितना प्रोडक्शन निकाल सकते हो उतना निकाल दो। पैसा एक ही बार में लगाना है, सालों साल इसकी कटिंग आप कैसे लेनी है, थीम तो आपने अभी यूज़ कर ही ली है।
लगाना,
इसको रटून मैनेजमेंट, इसको चलाना कैसा है, ये ब्रदर ने सीख लिया है और इनके साथ में Bkisan परिवार
हाँ हाँ
है।
सपोर्ट के लिए है ही, है ना। तो सबसे पहले तो मैं जो बुजुर्ग लोग हैं जो रोक रहे हैं या आगे बढ़ने में थोड़ा सा टोक रहे हैं, तो उनको कहना चाहूँगा कि भैया जो नवयुवक बाहर स्फूर्ति से निकल रहे हैं तो उनको रोकिए मत।
जरूरी है, उनको खुला छोड़ो।
खुला छोड़, इस चीज़ के लिए नहीं छोड़ोगे तो किस चीज़ के लिए छोड़ोगे?
नहीं अब बच्चे को अपन खींचेंगे तो आगे बढ़ेगा कहाँ से।
काफ़ी अच्छा लगा और बहुत खुशी वाली बात है। पाँच बाय आठ पे फर्स्ट टाइम है।
नहीं हम तो इसको अप्रैल में लगाने वाले थे।
फर्स्ट टाइम है और सीधे पाँच बाय आठ लगाया।
हाँ
नहीं जबरदस्त बहुत अच्छा है।
नहीं, मैनेजमेंट जो करके रखा है ना, ये इसमें सबसे बढ़िया है कि डॉट टू डॉट इन्होंने फॉलो किया हुआ है।
हाँ हाँ
लाइन भी इधर उधर नहीं हुई है, ना ड्रिप इधर उधर हुई है, ना बायोमास कार्बन इधर उधर हुआ है, ना पौधा इधर उधर हुआ है, एकदम डॉट टू डॉट है।
नहीं नहीं वो लगाने में थोड़ा लेट हो गए हम, पूरा परिवार बीमार हो गया था, केवल बालक बचा था। अप्रैल में लगाने वालों ने ग्यारह जून को हाँ हाँ हाँ
ठीक है, वो तो कोरोना ने इस साल में कई सारे परिवारों को बिखरा दिया और किसी को नहीं छोड़ा।
हाँ
हम लोग अभी बात कर रहे हैं, यही हमारे लिए मतलब सौभाग्य वाली बात है, नहीं तो
हमारे गांव में एक बगीचा और है, उन्होंने जैन का बोला, तो हमने को जैन का लगाना नहीं है हमारे।
हम्म जो भी है वो चीज़ें ठीक है, लेकिन मेरा कहने का मतलब है कि कोई भी व्यक्ति जो नए सिरे में आ रहा है तो वो नई टेक्निक या नया कुछ समझ के बाहर मार्केट में आए तो उसको समझ में आए, क्योंकि एक बार लगाने के बाद में आप बार बार पौधा खरीदना और उसको कल्टी पल्टी करना, मतलब कितना है खर्चा फर्स्ट में तो लगता है।
हाँ जरूरी है, लगता है
बहुत बहुत। अभी तीसरे चौथे साल में नहीं लगेगा।
बिल्डिंग, बड़ी बिल्डिंग अगर खड़ी करनी है तो सबसे ज़्यादा खर्चा पाया जहाँ में गड्ढा खुदाई और सब सारी चीज़ें जो करती है ना, उसमें ही लगता है।
वही
बाकी ऊपर तो कितना भी चले जाओ, मेन तो वही है ना, बेस में ही ज़्यादा पेमेंट लगता है।
नहीं अब हमारे साथ तो ज़्यादा दो समस्या हो गई, इधर इसका खर्चा बढ़ गया, उधर पूरा परिवार बीमार हो गया, तो बहुत समस्याओं से घिरे, फिर भी इसको चलाते रहे।
ठीक है, अभी देखो समय के हिसाब से चलना चाहिए,
हाँ हाँ
हम्म
समय को हम लोग चेंज नहीं कर सकते हैं, लेकिन समय ने यहाँ तक लाया है तो कुछ अच्छा है।
वो आपका जो बताया था रासायनिक को गोबर के खाद में मिला के रेसी, हाँ तो उसको भी दस
रेसिड्यू फ्री वाला
ये रेसिड्यू फ्री पूरा
रोज पूरा सड़ाया घर पे,
एकदम
दबाया है।
दस रोज सड़ा के फिर इसको डाला।
जबरदस्त कारगर है।
सारा डाला है
जबरदस्त कारगर है।
हाँ और अभी भी दूसरा डोज बीस तारीख का आ रहा, उसकी भी तैयारी करनी।
रेसिड्यू और पूरी जड़ें भी।
इसमें एक दो चीज़ है, अल्ली आ गई है, इसमें अल्ली के लिए वी एम स्प्रे आप अभी यूज़ करो,
ले ले।
हाँ
है ना, वो कारागर रहेगा।
अच्छा, ये इल्ली बार बार आ रही है, हम तो स्प्रे करते जा रहे हैं।
और छोट इस दिनों में आती है,
ये मौसम के हिसाब से आती
हाँ हाँ
मौसम के हिसाब से आती है, अपने को लगता है कि चली गई लेकिन वो जाती नहीं है, वहीं पे
नहीं नहीं वापसी आ जाती।
नहीं नहीं हम तो उस पर नज़र रखते हैं और स्प्रे चालू रखते
रहती है। <clears throat> वी एम स्प्रे अभी कारागर रहेगा, वी एम स्प्रे अति आवश्यक है, है ना।
अच्छा इसमें ये खरपतवार के लिए हम ग्रामोक्सोन दे रहे हैं।
अच्छा, वो भी नहीं देना है, लेकिन अभी यहाँ पे तो मुझे कुछ दिखता दिख ही नहीं रहा है।
नहीं, चारे की और हमारी बहुत ज़्यादा दुश्मनी में चारा तो होने नहीं देता खेत में, सबसे बड़ी खराबी है वो।
<laughs>
<laughs> चारा नहीं होना खेत में।
ठीक है ना, अभी तो
और एक चीज़ भैया, ये जैसे बच्चे निकल रहे तो अभी इसको बढ़ने दें कि काट दें अभी?
थोड़ा सा ऊपर निकलने दीजिए, उसके बाद में कट करना।
बढ़ने दो अभी। जैसे ये ऐसे आ गए हैं तो अभी बढ़ने दें और
हाँ हाँ हाँ, आने दो, थोड़ा सा ऊपर आएंगे तो कट करने में आसानी रहेगी ना,
और
हाँ हाँ, कट करने, हाँ
कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा सा आने दो ऊपर।
और इसको किल करना है कि काट के छोड़ दे बस?
नहीं कुछ नहीं, उसको कट करना है।
अच्छा, कट करने से, कट करने दे।
वापसी आए जब वापसी काट,
हाँ आने दो, कट करो, है ना।
ड्रिल वगैरह नहीं करना है, नहीं करना,
नहीं,
अच्छा भैया, इसमें एक ड्रिप छोड़ने का और मैं सोच रहा हूँ, बालक को बोल रहा हूँ कि दो के बीच में एक और ड्रिप डाले।
बीच में कोई ज़रूरत नहीं है इस मट्टी में, तो कोई आवश्यकता नहीं मेरे हिसाब से।
ऐसा? अच्छा हाँ हाँ, नहीं पर कचरा आने में टाइम लगेगा जब तक।
और इसमें जब कचरा आ जाएगा ना अभी, तो उसके बाद में तो कोई आवश्यकता नहीं। नहीं, अभी भी कोई आवश्यकता नहीं है, तीसरी ड्रिप की कोई आवश्यकता नहीं है।
ऐसा अच्छा, नहीं हमारे पास क्या है, दो ड्रिप का डिस्चार्ज अच्छा है, एक का थोड़ा कम है, फिर दो का अच्छा है, फिर एक का कम है, मतलब नई पुरानी है, तो उसके बाजू में उसको लगा दें तो ज़्यादा वाली और कम वाली दोनों का।
वो बेड ये गर्मी में अगर लगे तो उस समय में कर सकते हैं, क्योंकि आने वाला अभी ठंडी का मौसम है, मेरे हिसाब से तो उतनी कोई आवश्यकता नहीं है।
अच्छा, ठंडी में नहीं है।
ठंडी में अगर लगे या आपको लगे कि अभी वेरिएशन दिखाई दे रहा है वो लाइन में और इस लाइन में, तो उसमें फिर आप
देखो इसका डिस्चार्ज ज़्यादा है, उसका कम है, तो जो भी अपन रासायनिक या तुम्हारा खाद चलाएंगे तो फर्क तो गिरेगा।
वो तो फ़र्क गिरेगा ही, जो ज़्यादा डिस्चार्ज है वहाँ से ज़्यादा ही जाए।
तो अपने पास ड्रिप तैयार रखी हुई है, केवल डालना है।
तो जो जो ज़्यादा वाली है या तो उसको निकाल दो, उसके जगह पे कम वाले
हाँ हाँ,
दोनों इक्वल इक्वल हो।
रखो, दोनों इक्वल करो तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा।
थोड़ी कुछ समस्याओं से घिरे हुए हैं, तो वो जो अपना उसका सिस्टम जमाना है तो कम वाली के पास डबल कर दें।
वो फर्टिगेशन मैंने भी सोचा था, फर्टिगेशन में सर भैया फिर ज़्यादा वेरिएशन आएगा।
नहीं, अभी इसमें क्या है, ये ज़्यादा है ये कम है, तो इसमें या तो आपके पास कौन सी आपने लाई है उस हिसाब से उसको सिमिलर कर दो।
नहीं तो वो जो वो पुरानी वाली जो है ना, तो वो जो कम चल रही उसी की साइज की वो भी है कम चलने वाली।
हाँ तो कम चलने वाली ही रहने दो, ज़्यादा वाले को निकाल दो, तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
हाँ अच्छा
तीसरी डालो ही मत, और ये ये दूसरी जगह पे यूज़ कर लो, कपास वगैरह भिंडी टिंडी जो भी काम करते हैं उसके लिए काम में आएगा।
अच्छा, हाँ हाँ, दूसरा कर लेंगे, सही।
ठीक है, बाकी <laughs> बाकी तो अच्छा
बाकी आप देखो
और इसमें और जो कमी हो,
रहा, बढ़िया है एकदम, कोई दिक्कत नहीं है।
और अभी थर्ड बेसल भी बना रहे हैं उसका रेसिड्यू।
हम्म हम्म। ये इनके ऊपर वीएम स्प्रे चलने दो। ये क्या सुअरों का प्रकोप है क्या?
नहीं नहीं, सुअर ने तो मालिक की कृपा से पाँव नहीं रखा।
नहीं सुअर वोर नहीं आए थे, ये जो जब डबल पौधे थे,
ये पौधे हमको गैप थोड़ी ज़्यादा दिखी इसलिए लगा दिए बाद में।
डबल पौधे थे तो यहाँ पे छड़े
अच्छा अच्छा
ये ड्रिप के पास ज़्यादा गैप छोड़ी हमने,
उनके पास,
अच्छा अच्छा अच्छा
ये
मैंने कहा ये
अच्छा अच्छा,
जॉइंट आने जाने का है।
जो डबल
ये जो लाइनें ज़्यादा है बड़ी थी उसमें सेंटर में लगा दी।
हाँ उसके संग
ये लेफ्ट साइड डबल पौधे आते बारिश में इनका बढ़ने बढ़ जाएंगे।
अच्छा अच्छा, हो जाएंगे हो जाएंगे।
हाँ हाँ ऐसे।
इसमें इसमें वीएम स्प्रे करते रहो, और इसके लिए कुछ ड्रिंचिंग वगैरह मैं बोल दूंगा, वो कर देना तो वो पट से ऊपर बाहर आ जाएगा।
हम्म।
ठीक है,
और कुछ कुछ ऐसे भी हैं ये जो अपने साथ के भी हैं तो धीरे चल रहे हैं इस टाइप से, तो इनको।
इनके लिए भी बता दूंगा मैं, छोटे वाले जो होंगे इनके लिए, है ना, इनको चलने के लिए सक्षम कैसे करना है वो मैं आपको बता देता हूँ, है ना। चलिए, बाकी तो बढ़िया है एकदम। नमस्ते भारत।